पहुँच चुके हैं हम लोग।
हेलो फ्रेंड, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो पर। और कैसा आप सब? उम्मीद है कि बहुत ही अच्छे होंगे और हम सब भी अच्छे हैं। और देखिए फ्रेंड्स, आज है एक तारीख, तो तो आप सभी को मेरे पूरे परिवार की तरफ से, मेरे पूरे परिवार की तरफ से आप सभी को हैप्पी New year. और देखिए फ्रेंड्स, आज हम लोग, मैं नहा धो के आई तो गांव में चिंटू पापा के सभी दोस्त लोग पिकनिक जा रहे थे, तो वो ना नहीं गए। तो मैंने एक ही बार बोला कि हम चलेंगे पूरे परिवार, तो उन्होंने एक बार में हाँ कहा और हमने अभी तैयारी कर ली। अभी तैयारी की, मैं नहा धोकर आ गई थी। उसके बाद मैं थोड़ा सा खा भी ली हूँ और मैं बच्चों को भी खिला दी थी नाश्ता। और अभी टाइम हो गया है, देखिए दस बज चुकी है। तो अभी की हमारी तैयारी है, तो मैंने यहाँ तैयारी कर रखी है थोड़ी सी कि यहाँ मैंने बर्तन वर्तन निकाल लिया है। और यहाँ मैं लहसुन प्याज की, लहसुन प्याज की मैंने पेस्ट भी बना के इसमें रख दी है। और आधा तैयारी मैंने कर ली है, तो आगे की तैयारी मैं करती हूँ। तो हम कहाँ जाते हैं, कहाँ पर हम पिकनिक मनाते हैं, तो आप देखते रहिए, कंटिन्यू मेरे ब्लॉग में बने रहिए। तो मैं आपको आगे आगे सभी दिखाती हूँ। और देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद हम घर से रेडी होके निकल गए थे। और यहाँ रास्ते में हमें जो कुछ भी लेना था ना, वो हम लेकर चल रहे थे दुकान से। और हमारे यहाँ से ज़्यादा दूर भी नहीं है, हम जहाँ जा रहे हैं बस पास में ही है। और अभी तो साढ़े दस बज भी बज गई थी, तो हम लोग निकले थे। और तो आज और भी कोहरा छाई हुई थी, तो इसलिए हम लोग लेट से निकले। और हल्की हल्की अभी भी है। और बच्चों का बहुत दिन से मन था कि पिकनिक जा चलेंगे, ऐसे भी खाली दिन में बोलते रहते थे कि चलो पिकनिक चलते हैं, चलो आज चलेंगे कल चलेंगे। तो ऐसे ना हम आ ही नहीं पा रहे थे। तो चिंटू के पापा जी बोले कि एक तारीख को जाएंगे, तो एक तारीख को जाएंगे बोले तो बच्चे बिल्कुल नहीं माने कि आज भी हम नहीं आने वाले थे। तो बच्चों की जिद से हमें आना पड़ा, तो हम आ गए। और देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पहुँच गए हैं जहाँ हम आ रहे थे। हमें यहाँ यहीं खाना बना के खाना है, यहीं पिकनिक मनानी है। तो हम आए तो उतने में बहुत सारे लोग आ गए थे, बहुत से लोग आ गए थे पहले से। और हमें थोड़ी सी लेट भी हो गई, तो काफ़ी टाइम भी हो गया था, तो सभी आ गए थे। तो यहाँ हम भी कहीं अच्छी जगह देखकर यहाँ हम खाना वाना बनाएंगे। और यहाँ देखिए ये जलाशय है, तो यहीं किनारे में हम लोग बनाएंगे। और यहीं पानी है और यहाँ ऊपर एक मंदिर भी है, तो इसलिए सभी लोग ना यहाँ आते हैं। तो चलिए हम यहाँ आग जलाने की तैयारी करते हैं।
पहुँच चुके हैं हम लोग। महुला।
और देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद हमने हम्म, लकड़ी भी इकट्ठा की और यहाँ चूल्हा भी बना लिया। और ये बहुत ही अच्छी बन गई है चूल्हा, पत्थर से पत्थर से बनाए हैं। और यहाँ आग भी जल रही है अच्छी। तो चलो यहाँ के वातावरण दिखाती हूँ। और यहाँ जल्दी होगा सोच के ना हम दो चूल्हा बना लिए हैं।
ए मम्मा लकड़ी है तो नहीं हुई वो। हम लेके आत हन। हाँ चल गा पापा तोड़ तुम ले बच्चा बच्चा। रुक ना गा धीरे धीरे चल। रुक मला अटक रुक। आथन मम्मी जल्दी से हम। हाँ चल गा चल। ये तो लकड़ी नहीं दिखत है पापा कहाँ लेबो? सब सब तो कंचा कंचा दिखत है। और देखिए फ्रेंड्स हम लोग जंगल के अंदर आए हैं और यहाँ से हम लकड़ी ढूंढ के लेंगे। मम्मी खाना बनाएगी और हम पिकनिक आए हुए हैं तो हमें बहुत ही अच्छा लग रहा है। और हम पूरे फैमिली ही आए। हमने बोला था ना, नाना लोगों को तो वो लोग ना नहीं आ पाए। तो हम ही चले आए तो हमें बहुत मज़ा आ रहा है। और देखिए अभी हम जंगल में हैं, पूरे घनघोर जंगल में। तो यहाँ हम लकड़ी ढूंढ रहे हैं। तो पापा ने थोड़ी सी लकड़ी पापा को मिल गई तो पापा उसे तोड़ के रख रहे हैं, फिर हम लेके चलते हैं। और यहाँ सूखी लकड़ी बहुत सारी थी तो बड़ी बड़ी थी भी छोटी छोटी भी। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, पापा ना पेड़ पर चढ़ गए हैं। वैसे छोटी सी ही पेड़ थी तो एकदम छोटी सी थी तो पापा ना वहाँ चढ़ गए। तो यहाँ मैं भी चढ़ना चाहता था, पर पापा नहीं लेके गए तो मैं नीचे ही देखता रहा। और यहाँ बाघ है तो बाघ निकला है जंगल में तो पुलिस वाले भी आए थे हमारे आने के बाद ना। तो वो लोग बोले कि यहाँ रात मत करना, यानी कि अंधेरा मत होने देना, रात में यहाँ बाघ निकलती है और पानी पीने के लिए यहाँ पर आती है। तो हम लोग ना थोड़े से डर गए तो मुझे तो थोड़ा थोड़ा डर लग रहा था अभी भी। तो मैं सभी तरफ़ घूम घूम के देख रहा था कि कहीं कुछ आ तो नहीं रहा है।
उसके बाद फ्रेंड मैं पापा को जल्दी से नीचे उतरने के लिए बोलता हूँ और पापा नीचे उतरते हैं। तो यहाँ हम इकट्ठे किए थे लकड़ी तो उसे हम पकड़ के अब चलेंगे। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, हमने इतनी लकड़ी इकट्ठा कर ली जो खाना बनाने के लिए काफ़ी होगी। तो चलिए अब हम चलते हैं।
कौन मैं गिरन कौन?
और देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद ना चिंटू और उसके पापा जी लकड़ी लेकर आ गए। तो मैं आग जला के यहाँ चावल भी लगा दी हूँ और ये चावल भी थोड़ी सी पकने लगी है, हल्की अभी पकी है। और देखिए ये लंबा वाला चावल है, यानी कि ये दावत है शायद, मैं नहीं देख पाई पूरा। तो ये बड़ी बड़ी है तो अभी पकी नहीं है, इतनी बड़ी है तो ये पकने के बाद और भी थोड़ी बड़ी हो जाएगी। और यहाँ सामने ना फ्रेंड लड़की लड़की लोग थे और उनके साथ भी और लड़के लोग थे तो वो ना हमारे पड़ोसी जैसे हो गए थे और हम सब अच्छे से घुल मिल के एक दूसरे से बात कर रहे थे तो अच्छा लगा। और उनको मैं बोली, मैं तो बोल दी कि मेरी चैनल है सब्सक्राइब करना तो सभी ना देखे और ज़रूर करेंगे दीदी बोल के तुरंत देख के तुरंत सब्सक्राइब कर दिए। तो और हम ना पड़ोसी जैसे ही वहाँ भी थे। और यहाँ मेरी चावल बन गई थी तो उसे मैं निकाल के सब्ज़ी की तैयारी कर रहे थे। और हम लाए हैं चिकन तो इसे हम अच्छे से बना लेते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, जितने लोग हम आए थे तो उतने नहीं थे तो थोड़ी देर में हमारे आने के बाद यहाँ और भी लोग आ गए थे। और माँ, पापा जी और मेरा बड़ा बेटा ना यहाँ बैठे थे तो मंदिर के तरफ़ घूम के भी आ गए थे। और हमें लेट हो गया, इतने में डेढ़ बज गई थी तो हम लोग बैंगन भी लिए थे टंगड़ी बनाने के लिए तो वो नहीं बना पाए।
लेट हो गया तो ना बच्चे, बच्चों लोगों को भी भूख लग गई थी और इतना सब बनने के बाद उनको तो सब्र ही नहीं रहा। तो इसलिए हम लोग टंगरी को रहने दे, दिए और इतने ही बनाए। तो मैं जब पूड़ियाँ बेल रही थी और पापड़ निकाल रहे थे ना तो हमारे पड़ोसी लोग बोल रहे थे कि अरे आप तो बहुत सारे आइटम बना रहे हैं। तो वो लोग सिर्फ़ चावल बनाए थे और चिकन बस दो ही बनाए थे। तो इसलिए वो लोग हमें बोल रहे थे कि आप तो बहुत सारे आइटम बना रहे हो दीदी। तो पिकनिक में तो ये सब होता ही है, बोल रही थी मैं। और इनसे बहुत टाइम तक बातें भी की और उन्होंने भी हमें अच्छे से बात किए तो हमें अच्छा लगा। और हम ही लोग थे ना तो हमें इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। दीदी लोग होते या फिर हमारे घर से ही हमारे देरानी जेठानियाँ होती, हमारे बहुएँ होती ना तो हमें और भी अच्छा लगता। और ऐसे पिकनिक किसे अच्छा नहीं लगता। परिवार वालों के साथ बाहर जाओ और इस तरह से पिकनिक मना के बाहर खाना खा के आना ना सभी को अच्छा लगता है। हाँ वैसे होते ही हैं ओल्ड फ़ैशन वाले लोग जो ये सब उन्हें पसंद नहीं होती। तो फिर चलो जो होते हैं होते हैं, हमें तो बहुत अच्छा लगता है। और घर में ही रहो, घर का ही सब काम हो और घर में ही बंधी जैसे कैद रहना भी अच्छा नहीं लगता। कभी इतनी बड़ी दुनिया है तो घूमो फिरो भी और बाहर देखना भी चाहिए। और देखिए चिंटू पापा जी बहुत ही अच्छी पूरियाँ तल रहे हैं, जो बड़ी फूली फूली सी बन रही है। और ये लोग अभी मुझे बोल रहे थे कि आप अच्छी दीदी आप दोनों बना रहे हो खाना। और हमें ना कुछ और भी बोल रहे थे, अच्छे हमारे बारे में कुछ अच्छे और भी बोले। और देखिए यहाँ हमारी पूरियाँ भी बन के रेडी हो गई थी, सब्ज़ी हो गई थी और मैंने सबके लिए खाना भी निकाल दिया। तो आपको हमारी ये पिकनिक अगर अच्छी लगी है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अच्छी ना लगी हो तो डिसलाइक भी कर सकते हो। तो इसके बाद हमारा खाना भी हो गया और बच्चे और सभी ना खा लिए। तो उसके बाद मैं खाई। और देखिए फ्रेंड्स, हमारे पड़ोसी लोग यहाँ सेल्फी ले रहे थे और ये तो बनता ही है कि हम कहीं जाएँ बाहर तो यादगार के रूप में हमारे पास फ़ोटो या वीडियो हो। तो वो लोग ना यहाँ सेल्फी ले रहे थे और जितने भी यहाँ थे, आए थे तो सभी का खाने का टाइम भी हो गया था। और यहाँ हमारे और बगल में थे वो लोग, बहुत सारे लोग थे, कम से कम बीस या पच्चीस लोग। तो मेरे भी खाने का टाइम हो गया था तो मैं भी यहाँ खाना खा रही थी।
और देखिए फ्रेंड्स, खाना वाना खा के हम सब भी बैठे थे यहाँ, तो हमने भी सोचा कि हमारी भी यादगार रहे, हमें भी याद रहे कि हम लोग एक साल पिकनिक गए थे, तो इसलिए मैंने भी यहाँ सेल्फी ले लिया और दो तीन फ़ोटो निकाल ली। और उसके बाद हम थोड़ी देर यहाँ बैठे थे, कम से कम पंद्रह बीस मिनट तक। और उसके बाद हमने सभी अपना सामान समेटा और समेटा और वहाँ से हम निकल गए। तो यहाँ को अब बाय बाय करने का टाइम आ गया है, तो हम अब घर चलते हैं। और यहाँ अभी भी बहुत से लोग थे। और देखिए फ्रेंड्स, फाइनली उसके बाद हम लोग घर आ गए हैं। घर आ गए, हमने अच्छे से पिकनिक मनाई, एंजॉय किया। और उसके बाद हम वहाँ से निकले तो हम पहुँच गए थे घर साढ़े तीन बजे। साढ़े तीन बजे घर आ गए हैं। और घर में ना सभी कपड़े इधर उधर पड़े हैं और थोड़ी देर के लिए ही घर छोड़कर जाओ ना तो आने के बाद घर ना अलग सा ही लगता है। तो अभी मैं सभी कपड़े को अच्छे से अपने अपनी जगह पर रखूँगी और नीचे काम के लिए स्टार्ट कर लिए हैं। तो कपड़ा वपड़ा कपड़ा रख के मैं भी चलूँगी। तो इससे पहले चाय का भी टाइम हो गया है, तो हम चाय भी थोड़ी सी पी लेते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, चाय पीने के बाद मैं भी यहाँ लग गई हूँ काम में। और यहाँ पत्तल बना रहे हैं चिंटू पापा जी, तो इसे मैं पैकिंग करूँगी। तो वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।